जन्पद में शुक्रवार को 80 केंदरों पर 19,598 लोगों को कोवीट का वैक्सिनेशन किया गया जिसमें 1 रोज लेने वालों में 14,816 और 2 रोज लेने वालों में 4,772 लोग शामिल रहें जिसके संबंध में सियमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने बताया कि शुक्रवार को 2 महिला तथा 2 अभिवावक स्पेसल केंदरों पर वैक्सिनेशन किया गया है इसके अलावा जिला अस्पताल, महिला जिला अस्पताल, बी आरडी मेटकल कॉलेज, सियस्सी वा पियस्सी सहि कुल 80 केंदरों पर वैक्सिनेशन किया गया है, उन्होंने नागरिकों से अपील करते हुए कहा, जन्पत में कोरोना मरीजों की संख्या में गिरावट आई है, लेकिन कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है, जिसके बचाव के लिए मास्क लगाए वा सोसल डिस्टेंस का पालन करें तथा जिन लोगों का वैक्सिनेशन अभी तक नहीं हो पाया है, वह लोग वैक्सिनेशन जरूर करवाएं, इस संबंध में गुरक पूर ने उससे बात करते हुए, सेमो डॉक्टर सुधाकर पांडी ने कहा, पुष्छा जरूरा बुए जरूर्ग जरूरूर ने जरूररूर लोगों का जरूर्गे जरूर्च अरूरूर। झाल कोई है पुच्छी डोला मान जादी पुच्छी गोला पुच्छा ताली जया दोज्ए जी खॉले ओह जँ झाली मोझा है जे भेंब के धले जाली अचक्षकी के दोज्ए वेक्सिनेशन हो रहा है जिसमें से 2 आवक इस्पेशल, 2 महिला स्पेशल, बैयाडी मेडिकल कालेश, वमारे जिला श्पताल, महिला श्पताल, वमारी अर्बन पीएसे और पर रूदर पीएसे पर वेक्सिनेशन हो रहा है जनता से अपील है कि अपनी बारी आने पर वाइसनेशन जदो करा है और करोना का समक्रोन अभी भया नहीं है उस पूबे नियमों का ज़रूर पालन करें जिससे की विमारी और ज्यादा ने खाल है जिस तरह से कंट्रोल पर चुके हैं उस तरह से कंट्रोल ही रहे विमार में जरूरी पड़को तरी जाए और जहां भी जाए मास्का जरूर इस्तिमाद में जैसे की संकर्मन जो कम स्थिति में पोजेशन में आ गया है इसी पोजेशन बना रहे है और कोई यसी कज़ोटी ना आने पाए जैसे की लोगों को नुशाए